राशियों में अगी राशी है, ब्रिश्चिक राशी, जानते हैं स्कॉपियम्स के लिए कैसा एने वाला है आज का दिन और साथी साथ सफलता पाने के लिए जीवन में हर कारे में सफलता मिलें उसके लिए किस इत्रका आपको इस्तेमाल करना है आईए जानते हैं, पंडी जी ये दोनों प्रसंसनिये होंगे दिन की सुरुवात आपके किसी अच्छे काम से हो चुकी है और निश्चित रूप से आज का दिन आपके लिए बहुत लापकारी है आज आपको चाहिए कि कोई एक इत्र जो रोजमर्रा का इत्र है उसे आप लगाईए इससे आपका भाग्योदय होगा राशी मेगी राशी है धनु राशी जानते हैं सेजिटेरिंस के लिए कैसे हैने वाला है आज का दिन और साथी साथ हर कारे में सफलता पाने के लिए कौन से एत्र का करना है आपको इस्तिमाल आए जानते हैं पंडी जी बताइए और मन मस्तिस्क आपका प्रसंद रहेगा जैमा बिंदवास में चलिए अब जाय ध्यान से सुनीजे यदि आपका जन रात के आट बजे से रात के बारा बजे के बीच में हुआ है तो ऐसी में आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए और क्या कुछ कहता है आपका भविश्य आईए जानते हैं पंडीजी बताईए से जूड़ी हुए और सिक्षा से संबंदी जो है परिशानिया भी होती है तो सूर्य आपको सकारात्मक सोच का बना देता है और आप इक्षा सक्ती के धनी हो जाते हैं ऐसे लोगों की रूची कारोबार में ज्यादा होती है किसी तरह का दिखावा आपको नहीं करना चाहिए अब बताना चाहूँगा आपको यदि आपका जंग रात दस बजे से मध्यरात्री अर्था बारा बजे के बीच हुआ है तो आपका सूर्य नियसंदे सुख के अस्थान में अर्था चोथे भाव में होगा ये सुख और संपत्ति देता है इसमें कोई संदे है नहीं दसमें भाव पर इसकी पूर्ण द्रिष्टी सासन प्रसासन में आपकी हनक बनाता है ऐसे लोगों को प्रापर्टी के काम से नियसंदे फायदा होता है ऐसे लोगों के माता पिता उनके जीवन में आहम भून क्या निवाते है ऐसे जातक का पिता नियसंदे परतापी होता है और उसके यस किर्थी का डंका दूर दूर तक बज़ता है तो यदि कुंडली में ऐसी इस्थिति आपके है और पापक ग्रहों से आपका सूरिय फिरत नहीं है तो आपको चाहिए कि आप गाहित्री मुंतर का निति जब किया करें और सूरिय को अरग भी दिया करें इससे आपका जीवन अच्छा रहेगा आए इसे के साथ आपके इंतजार को खत्म करते हैं और बात करते हैं आपकी कुंडली की आज के मारे कुंडली कॉलर है दिली के रहने वाले मनीश अग्रवाल, इनकी कुंडली इस वक्त हमारे पास है आए पनीश से जानते हैं कि इनका भाग्य क्या कुछ कहता है मनीश अग्रवाल का जन्म 23 जून 1989 को 6 बचकर 20 मिनट पर साइंकाल मुरादाबाद उत्रप्रदेश में हुआ मनीश जी आपको कुंडली ब्रिष्टिक लगन की है लगन का स्वामी मंगल, सुक्र और चंद्रमा के साथ साथवे घर में आपके पत्मी के अस्थान पर बैठे हुए है सुक्र की, चंद्रमा की और मंगल की पूरी द्रिष्टि लगन पर पड़ रही है अर्थात, आपको थोड़ा सा रग्त से सम्मनित बिमारियां हो सकती है ब्लड पेसर हो सकता है आपको, सुगर हो सकता है आपको लेकिन इन बिमारियों का अभी समय नहीं आया है इसलिए आपको इन बिमारियों से बच करके रहना चाहिए आप आकरसक होंगे, सुंदर होंगे और निश्चित रूप से अच्छी प्रतिभा के आप धनी होंगे हाँ, आपका गुरू उच्चका हो करके बुद्ध के साथ आपके भागय स्थान में बैठा हुआ है यह संकेत देता है कि किसी विशय को ब्याक्षा करने में आपको महारत थांसिल होगी और निश्चित रूप से आप बड़े धार्मिंग बेखती हैं, कभी किसी प्रकार का कुरूर कारे आप नहीं कर सकते हैं लेकिन आपके जीविका भाव में राहू सनी की स्थिती इस बात का संकेत करती है और उसका मालिक सूर्य मृतु भाव में बैठा हुआ है कि आपको अपने नवकरी को ले करके बहुत स्ट्रेस रहती है आपके विदेश जाने का योग सिग्रही बनने वाला है 30 जनवरी 2014 के पहले आप प्रयास करिए आपकी विदेश यात्रा हो जाएगी आपको मोती, मुंगा और पुखराज ये तीन रत्म धार्ण करना चाहिए दस रत्ती का मोती, दस रत्ती का मुंगा और कम से कम सात रत्ती का पुखराज आपको धार्ण करना चाहिए इससे आपका भाग्योदय निश्चित रूप से होगा काल चक्र में आज पंडी जी बता रहे हैं अलग-अलग पहर यानि कि सुबह, दुपहर, शाम और रात को जो लोग पैदा होते हैं उनका व्यभार कैसा होता है और उनका आणे वाला कल क्या कुछ कहता है चलिए पंडी से जानते हैं जिन लोगों का जन रात के बारा बज़े हुआ है और रात के बारा बज़े से लेकर सुबह के चार बज़े के बीच पे हुआ है ऐसे लोगों का व्यभार कैसा होता है और इनका भविश्य इनके बारे में क्या कुछ कहता है पंडी जी बताएए खांदान का नाम रोशन करते हैं त accusing भाव का सूर्य बड़ा ही अच्छा माना गया लेकिन तिरती भाव का सूर्य जेष्ठ भाव के लिए आनक्या रख है जिनके बड़े भाव हैं और कुंडली के तिसरे भाव में सूर्य बेठा हुआ है उनके बड़े भाई को पापक ग्रहों की दसा में मृत तुले कर्ष्ट भी पापत होता है लेकिन आपको बताना चाहूंगा कि तीसरे भाव का यदि सूरे हो तो जातक निया संदेह परतापी होता है और अपने कुल का नाम बढ़ाने वाला होता है लेकिन अगर आपका जन रात के दो बजे से और भोर के चार बजे तक हुआ है तो आपकी कुंडली में सूरे दूसरे भाव में होगा सूरे दूसरे भाव में जो तो जातक धन्वान होता है इसमें कोई संदेह नहीं लेकिन यदि सनी आपके कुंडली के आठवे भाव में बैठा हुआ हो और सुरे दूसरे भाव में बैठा हुआ हो तो ऐसा जात्मी भिच्छुक और निर्धन भी होता है। तो इसलिए इन सब दुर्योगों को मिठाने के लिए आपको चाहिए कि आप सुरे समनित बस्तुएं जैसे तांबा, गुर, गेहुं ये सारी चीजें आपको दान भी करते रहना चाहिए। ऐसा करने से ग्रहों का असुप्रभाव जीवन से समाप्त होता है और जीवन में एक सुप समय की सुरुवात होती है। वो भी आपके लिए लापकायरी होगी और आपकी आम्दनी भी बढ़ेगी अन्या आयसरोतों से भी आपको लाप प्राप्त होगा। नया घर और प्रापर्टी यदि आप खरीदना चाहते हैं तो ये आपके लिए सुप समय है। आपको चाहिए कि आज कस्तूरी का इत्रा आप प्रयोग करें जैमाविन दिवासनी। राशी में अगडी राशी है, कुम राशी जानते हैं क्वेरिस के लिए कैसा हैने वाला है आज का दिन। और साथ यशाथ सफलता पाने के लिए किसी भी कारे में और जीवन में आपको किस इत्र का इस्तमाल करना चाहिए आए जानते हैं। पंडी जी बताईए। आज कुम्मराशी के जो जातक हैं, उनका वास्त भी अच्छा रहेगा, मन भी प्रसंद रहेगा, रुके हुए सरकारी कामकाज भी आप चुटकी वजाकर पूरे कर लेंगे, कोई व्योधान नहीं होगा, आज आपके बच्चों की तरक्की हो सकती है, उन्नेती हो सकती है, मीन राशी जानते हैं, पाईसीज के लिए कैसा यने वाला है आज का दिन, और साथी साथ किसी भी कारे में सफलता हासिल करने के लिए, कौन सेत्र का आपको करना है इस्तवाल, आए ये भी जानते हैं, बंडी जी बताइए पिता का सुख और सहयोग प्राप्त होगा, अगर कहीं आपका पैसा बहुत दिनों से रुका हुआ है और उसके लिए आप प्रयास करते हैं, तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी, आज आपको चाहिए कि कस्तूरी का इत्र या मोंगरे का इत्र आप लगाएं, इससे आपक जोड़ गए है, दिलीब जी सभागत है आपका, अपनी उम्रे बता कर अपना सवाल करें अपना स्वाल करें देखे, मैं आपको पताना चाहूंगा कि गुधभ रिहस्पती, दोनों ग्रहों का पंचमनों में इत्र साल जरूर हो रहा है, लेकिन मंगल मरूयोग कारक है, आपके ससुराल के पक्षके, आपके सास, साला, इन सब लोगों के कारण आपके दामपत्य जीवन में काफी खरा किजिए, इन ग्रहों की सांती होगी, और आपके वैवाहिक जीवन में एक सुर्ता का संचार होगा। जसी में भी बिखे लोगे और उनका दिमार पराबर काफ महीं चाथता है। परनीजी बहुत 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 शुक्रये तुमाब जातकारी के लिए। पर से बारी बारी से उतार करके चार नारियल बहते हुए पानी में पराहित करें ऐसा चार बुधवार यह दियाद करेंगे तो निश्चित रूप से उनके जीवन में अस्थाय तो आएगा पंडी जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए